नमस्कार, स्वागत है आपका Navtej TV में और मैं हूं आपके साथ दिव्या शेखावत। शुरुआत करते बुलेटिन की ताजा खबरों के साथ। आबू रोड शहर के गांव खड़ात में छह दिवसीय क्रिकेट प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, जहां इस प्रतियोगिता में समाज की कुल अड़तीस टीमों ने भाग लिया और फाइनल में आदर्श और नई धनारी के बीच मुकाबला हुआ, जिसमें आदर्श ने पहले बल्लेबाजी करते हुए दस ओवर में सत्तावन रन बनाए, जिसका पीछा करते हुए नई धनारी ने भी दस ओवर में सत्तावन रन बनाए और मुकाबला टाई हुआ। विजेता और उपविजेता को ट्रॉफी और विजेता नगद राशि से नवाजा गया। और वहीं राजस्थान के मुख्यमंत्री अलवर दौरे पर रहे, जहां उन्होंने congress प्रत्याशी अजय अग्रवाल के समर्थन में जनसभा को संबोधित किया। जनसभा में congress प्रत्याशी टीकाराम जूली, पूर्व केंद्रीय मंत्री भंवर जितेंद्र सिंह, साथ ही अलवर शहर से congress प्रत्याशी अजय अग्रवाल और कई दिग्गज नेता मौजूद रहे। इस दौरान मुख्यमंत्री ने मीडिया को नजरअंदाज करने की कोशिश भी की।
प्रदेश के अंदर और पूरे अलवर जिले के अंदर आई है, वो सिर्फ congress पार्टी लाई है। आपने जो अलवर के लिए कर सके, पूरे जिले के अंदर आप कर सके, वो आपने अलवर के लिए।
एजेंसी दबाव में जो नहीं होनी चाहिए। एजेंसी बड़ी इंपॉर्टेंट है ये ED, income tax, CBI. Income tax offences वाले के लिए बहुत ज़रूरी एजेंसी है, रेवेन्यू के लिए बहुत ज़रूरी इनकम टैक्स है। उनका जो यूज होता है वो नहीं होकर खाली पॉलिटिकल छापे पड़ने के लिए हो रहा है, ऐसे काम कर रहा है। मीडिया की बीमारी बढ़ जाती है क्योंकि मीडिया वाले कहीं जेल जा रहे हैं, साहित्यकार जेल जा रहे हैं, लेखक जेल जा रहे हैं, इनकी आलोचना तो इनको बर्दाश्त होती नहीं है, तो लोग तो फिर क्या ही कर रहे हैं।
जी जी।
आपको भी सोचना पड़ेगा मीडिया वालों को।
कर्नल राज्यवर्धन सिंह ने जनसंपर्क के दौरान भारत माता की रक्षा करते हुए वीरगति को प्राप्त हुए अमर सपूत मालीराम जाखड़ के पैतृक गांव सुजा का बास जोबनेर पहुंचकर उनके परिवार को सांत्वना और पार्थिव शरीर को विनम्र श्रद्धांजलि अर्पित की। जनसंपर्क के दौरान कर्नल राज्यवर्धन सिंह ने कहा कि जब हम एक साथ आते हैं तो ताकत बनते हैं और ताकत की ताकत से बड़े-बड़े काम भी आसानी से हो जाते हैं।
और वहीं congress प्रत्याशी रफीक खान ने शहर में सघन संपर्क किया। साथ ही इस दौरान स्थानीय व्यापारियों और निवासियों ने फूल माला पहनाकर खान का स्वागत किया और रिकॉर्ड मतों से जिताकर फिर विधानसभा भेजने का वादा किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि congress सरकार ने हर तबके के लिए योजनाएं लॉन्च की हैं, जिससे सभी परिवारों का फायदा मिल रहा है। संबोधन के दौरान रफीक खान ने जनता से congress को वोट करने की अपील की। और वहीं विद्याधर नगर विधानसभा क्षेत्र से congress को बड़ा झटका लगा है, जब भाजपा प्रत्याशी दिया कुमारी के समर्थन में दो दर्जन से ज्यादा congress पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं ने भाजपा की सदस्यता ज्वाइन कर ली। साथ ही दिया कुमारी ने वार्ड नंबर 30 के लक्ष्मीपति नरसिंह मंदिर में हजारों श्रद्धालुओं के साथ छठ पूजा में हिस्सा लिया। जनसभा के दौरान दिया कुमारी ने congress पर निशाना साधते हुए कहा कि congress ने पिछले पांच सालों में विकास की गति को पूरी तरह से रोक दिया है। और वहीं सुजानगढ़ विधानसभा से congress प्रत्याशी मनोज मेघवाल का क्षेत्र में जनसंपर्क जारी है। जनसंपर्क के दौरान क्षेत्र की जनता का प्रत्याशी मनोज मेघवाल को अपार जनसमर्थन मिलता नजर आ रहा है। उनकी जनसभाओं में भी काफी भीड़ देखी जा रही है। प्रत्याशी मनोज मेघवाल ने जनसंपर्क के दौरान आमजन को congress की सात गारंटी योजना और क्षेत्र में करवाए गए विकास कार्यों की जानकारी देते हुए congress के पक्ष में मतदान करने की अपील की।
बिल्कुल कातर से लेकर शोभासर तक जिस तरह से हर गांव में गए हैं, जो लोगों में उत्साह जुनून दिख रहा है इस बार, तो ऐसा लग रहा है कि जो पिछला रिकॉर्ड है उससे भी कहीं आगे बढ़कर ये जीत होगी। और विशेष तौर से इस बार सरकार के प्रति लोगों में जबरदस्त उत्साह है कि सरकार को रिपीट करना है, सरकार की जो योजनाएं हैं उनके प्रति लोगों के जबरदस्त आकर्षण है और जो विकास के काम हुए हैं उसको लेकर आम आदमी में चर्चा है कि इस बार जो विकास के काम है सत्तर साल में हमने कभी नहीं देखे। तो लोगों में जोश, आज जैसे सांडवा मीटिंग थी हमारी, कातार मीटिंग थी और वहाँ जो जोश था, अगर आप लोग गए हो तो देखा होगा कि जो वास्तव में लोगों ने इस बार तय कर लिया है कि सरकार को रिपीट कर।
आरएलपी सुप्रीमो हनुमान बेनीवाल और आजाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चंद्रशेखर आजाद बानसूर पहुंचे, जहां उन्होंने आजाद समाज पार्टी प्रत्याशी डॉक्टर रोहिताश शर्मा के समर्थन में जनसभा को संबोधित किया। आरएलपी सुप्रीमो हनुमान बेनीवाल ने सभा को संबोधित करते हुए कहा कि राजस्थान में भ्रष्टाचार में बजरी माफिया का आतंक फैला हुआ है। हमने हमेशा किसानों के हित के लिए संघर्ष किया है। इस दौरान आजाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चंद्रशेखर आजाद ने कहा कि bjp और congress को आपने बार बार मौका दिया है, लेकिन उन्होंने कभी भी आपके बारे में नहीं सोचा। अब आपके पास मौका है इन पार्टियों को घर बैठाने का। और वहीं पूर्व डिप्टी सीएम सचिन पायलट चाकसू पहुंचे। पायलट के चाकसू पहुंचने पर कार्यकर्ताओं ने गर्मजोशी के साथ उनका स्वागत किया। पायलट ने कार्यकर्ताओं द्वारा लाया गया इक्यावन मीटर लंबा साफा प्रत्याशी वेद सोलंकी के सिर पर बांधा। सचिन पायलट ने congress प्रत्याशी वेद प्रकाश सोलंकी के समर्थन में चुनावी जनसभा को संबोधित किया और वेद प्रकाश सोलंकी के पक्ष में मतदान करने की अपील की। साथ ही पायलट ने कहा कि वेद प्रकाश सोलंकी इरादों के पक्के हैं और विकास के कार्यों में जनता के प्रति हमेशा समर्पित हैं। अगर सोलंकी जनता से किए गए वादों पर खरा नहीं उतरे तो पायलट बैठा है, जनता के हित के कार्यों में कोई कोताही नहीं बरती जाएगी। पायलट ने केंद्र सरकार की राजनीतिक कार्यशैली पर निशाना साधा और कहा कि भाजपा और सिर्फ विभाजन की राजनीति करती है, लोगों को धर्म के नाम पर बांटती है। उन्होंने प्रदेश में congress की सरकार रिपीट होने का दावा भी किया।
आपको प्रचार करना पड़ेगा। आने वाला समय congress का है, सरकार congress की बनेगी और आपका दायित्व है, आप congress कार्यकर्ताओं की जिम्मेदारी है। 25 तारीख को सुबह सुबह उठकर छत्तीस कौम के लोग, चारों धर्म के लोग, माता बहन, बुजुर्ग, पुरुष, नौजवान और खासकर जो 18 साल के हो गए हैं, आपका जिम्मेदारी है, आपका अधिकार है वोट डालने का। अपनी वोट से चूको मत। ये हाथ की हाथ का पहचान हमारी बटन दबाकर 25 तारीख को वेद जी को 4 नंबर पर इनका बटन है, इनको दबाना है और एक एक वोट। और सुनो, ये फूल माला, ढोल नगाड़े, नारे, लाडू, काजू, अरे हीरो, ये सब माहौल बनाने से पार नहीं पड़ती। वोट की गिनती पेटी के अंदर होती है, पेटी के बाहर वोट की गिनती नहीं है। सभाओं में, माला में, साफा में, लड्डू में, ढोल नगाड़े में माहौल बनता है, लेकिन जब तक बटन नहीं दबेगा तब तक वोट की गिनती नहीं होगी। आप सबको सुबह सुबह जाकर बटन दबाना है, हाथ के निशान पर दबाना है और वेद सोलंकी को विधायक बनाकर हम दोनों साथ विधानसभा में जाएं, ये जिम्मेदारी आप लोगों की है।
और वहीं जयपुर जिले के शाहपुरा विधानसभा सीट से निर्दलीय प्रत्याशी आलोक बेनीवाल को चुनाव प्रचार के दौरान लगातार जमकर विरोध का सामना करना पड़ रहा है। शाहपुरा से निर्दलीय प्रत्याशी आलोक बेनीवाल जनसंपर्क के दौरान ग्राम देवथला में पहुंचे, जहां उनको ग्रामीणों के गुस्से का सामना करना पड़ा, जिसके बाद आलोक बेनीवाल बिना गाड़ी से उतरे वहां से रवाना हो गए। वहीं दूसरे जनसंपर्क के लिए दायरा गांव पहुंचे तो वहां भी उनको महिलाओं ने जमकर खरी खोटी सुनाई। इतना ही नहीं, ग्रामीण उनसे पिछले पांच सालों का हिसाब भी मांगने लगे। महिलाओं ने सवाल भी पूछा कि जब आप विधायक थे तो उन्होंने इलाके के विकास के लिए क्या किया और पिछले पांच सालों में उन पर अनदेखी का भी आरोप लगाया। इसका वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। और वहीं आबू रोड शहर में आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर पुलिस मुस्तैद नजर आ रही है और इसी कड़ी में पुलिस और सीआरपीएफ के सशस्त्र बल जवानों के द्वारा शहर थाना क्षेत्र के लूनियापुरा से फ्लैग मार्च निकाला, जो शहर के बस स्टेशन, नगरपालिका रोड, घोसी मोहल्ला होते हुए थाने में पहुंचकर संपन्न हुआ। फ्लैग मार्च निकालकर भयमुक्त और पारदर्शी निष्पक्ष मतदान करने को लेकर शहरवासियों को जागरूक किया गया। फ्लैग मार्च में डीएसपी अचल सिंह देवड़ा, थानाधिकारी बलभद्र सिंह, सीआरपीएफ अधिकारी आदि मौजूद रहे। जैसे जैसे चुनाव नजदीक आ रहे हैं, सभी पार्टियों के प्रत्याशी चुनाव प्रचार में लगे हैं। अपने अपने क्षेत्र में जनसंपर्क कर जनता से वोट मांग रहे हैं। दौसा विधानसभा से भाजपा से प्रत्याशी शंकर लाल शर्मा और आजाद समाज पार्टी से प्रत्याशी राधेश्याम नांगल भी अपने अपने क्षेत्र में जाकर लोगों को साधने में लगे हैं। इस दौरान हमारे संवाददाता ने भाजपा और आजाद समाज पार्टी के प्रत्याशी से खास बातचीत।
इस टाइम मौजूद है हम दौसा विधानसभा के गांव जैलमपुरा में और यहाँ बड़ी कांटे की टक्कर दिखाई जा रही है। जैसे पूर्व जो मंत्री है मुरारी लाल मीणा और शंकर, bjp से प्रत्याशी है शंकर लाल शर्मा, और थोड़ी देर में यहाँ शंकर लाल शर्मा जी यहाँ पधारने वाले हैं। और हम अभी बैठे हुए हैं जैलमपुरा के एक चाय की दुकान पे, जहाँ यहाँ राजनीति शुरू होती है और राजनीति खत्म होती है और राजनीति का परिचर्चा भी यहीं से शुरू होता है। हमारे साथ बहुत सारे मौजूद है ग्रामीण, उनसे हम बात करना चाहेंगे कि क्या रहेगा विधायक का रिपोर्ट कार्ड। हमारे साथ आपका शुभ नाम?
नरेंद्र सिंह है।
क्या स्थिति है और क्या रहेगा विधायक का यहाँ?
यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी का है साहब, भारतीय जनता पार्टी जीतेगी, इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि पिछले जो कार्यकाल में पाँच साल में congress का कोई खास विकास हुआ नहीं है, इस वजह से भारतीय जनता पार्टी का मन बना लिया जनता ने और ये निश्चित है कि भारतीय जनता पार्टी जीतेगी और राजस्थान में भी भारतीय जनता पार्टी ही आपके चुनाव में वो क्या बोलते हैं मुख्यमंत्री घोषित होगा, सरकार बनेगी, इसमें कोई डाउट नहीं है।
कि वो भारतीय जनता पार्टी जैसे सर, गहलोत सरकार ने बहुत सारी योजनाओं पे काम किया और बहुत सारी योजनाओं उन्होंने लागू की, गैस सिलेंडर से लेकर सब। भारतीय जनता पार्टी को आप क्यों चाहते हैं?
नहीं, इसमें साहब सबसे बड़ा जो मुद्दा है वो युवाओं का रहा है, क्योंकि अभी जो पेपर लीक हुआ है, बच्चा पढ़ रहा है, लिख रहा है, उसकी एज निकलती जा रही है, पेपर लीक चोरी है, तो सरकार की जिम्मेदारी बनती है क्योंकि उसको रोका जाए। अब इसके जिम्मेदार कौन है? सरकार है। अगर सरकार नाकाम है तो फिर भारतीय जनता पार्टी के अलावा कोई विकल्प ही नहीं बचा रहा हमारे पास। ये सबसे बड़ा मुद्दा है।
हाँ, इस टाइम इस टाइम पे जो चुनाव चल रहे हैं ना, उसके अंदर है जो जन बीजे bjp जीतेगी, bjp जीतेगी और bjp ही सरकार बनाएगी।
congress क्यों नहीं?
congress के कारनामे गलत है, इसलिए congress नहीं आएगी।
क्या कारनामे हैं जो ऐसे जो आपको जो बता
जनता के हित में, जनता के हित में नहीं है और खुद के हित में है। गवर्नमेंट अपने आप अपना अपना कर लेती है और जनता का कोई फ़ायदा नहीं देती है, बस यही कारण रहेंगे। congress सरकार यहाँ जो विकास तो खूब कराती है, लेकिन वास्तव में विकास नहीं कराती है, केवल ढोंग और ऐसे ही कह करके और किसी जनता को है जो पागल बनाती है।
आप कुछ कहेंगे?
सब पूरे बच्चों के पेपर लीक हो जाते हैं। कोई भी बच्चा तैयारी करके अपने कैसे भी पेट बांध के तैयारी करता है, वह पूरे व्यर्थ हो जाते हैं। अब कहाँ से आएगी? अब जनता पार्टी बची है, इसको बनाएंगे हम तो।
जनता पार्टी ने
अब साहब जनता पार्टी से जे मख congress से जे म कोई मख कोई काम नहीं किया। मैं खूब हाथापाई कर ली, खूब प्रयास कर लियो। अब साहब कोठे आई तो माने एक कोठी को पानी मांगे तो नहीं कहते तुम्हारा सेक्शन नहीं है, तो ये गांव कोई हदर से उड़काया था गांव।
हमारे बारहवीं तक की स्कूल थी उसने नामेट कर दी। पाँच सा पाँच दिन के लिए
किसने काटा बारहवीं तक स्कूल का? यहाँ के स्थानीय विधायक ने?
विधायकी काटी थी और कौन काटी थी?
स्थानीय विधायक मुरारी जी ने काटा।
हाँ हाँ,
पानी की समस्या सबसे बड़ी समस्या,
सबसे बड़ी समस्या पानी की है।
शिक्षा और पानी।
हाँ जी, ये ये स्थानीय मुद्दे है। एक तो हमारा जो है गांव में पानी की समस्या है, पानी में पानी के लिए बहुत बड़ी परेशानी है। बोरिंगों में पानी सूख गया, लोग आधा आधा किलोमीटर तक जाते हैं, टाइम पे लाइट नहीं आती है, तो वो एक पानी की बहुत बड़ी समस्या है। तो हमारे पास में नदी है, मोरेल नदी, तो मैं चाहता हूँ कि भाई विधायक साहब से वहाँ एक बोरिंग करवा करके और गांव में पानी की व्यवस्था कराए। दूसरा मुद्दा ये हमारी जो स्कूल का फील्ड है उसकी चार दीवारी की मांग कर रखी है हमने। वो मुरारी लाल जी को भी बोला था और अभी जो विधायक आएंगे या बनेंगे जो भी, उनको भी हमारी यही रिक्वेस्ट है कि भाई हमारी जो स्कूल की फील्ड है उसकी चार दीवारी का निर्माण करवाया जाए। एक हमारा जो पाँच साल पहले ग्राम पंचायत को पंचायत बनाई थी, उसका वो चल रहा है, वो कोर्ट में भी चल रहा है। तो हम जो नई सरकार आएगी, नए विधायक जाएंगे, उनसे यही मांग है कि भाई हमारे जो वो पंचायत है वो पंचायत बनाई जाए, हेडक्वार्टर बनाया जाए।
यहाँ कितने वोटर हैं
यहाँ करीब नौ सौ वोट है सर,
और वहाँ जहाँ पंचायत बनाई गई है वो कितने वोटर हैं?
वो लगभग चार सौ साढ़े चार सौ के समथिंग होगा। अब ये तो पॉलिटिक्स की वजह से हुआ है साहब। हमने तो पूरी प्रयास भी किया था, आसपास के गाँवों को भी जोड़ा था, बुडला को भी लिखवा के दिया था, पास में हमारा पड़ोसी गांव है खंडेवड़, उनको भी कहा था और उन्होंने साइन भी दिए किए थे, लेकिन अब ये पॉलिटिक्स की वजह से ये सारा खेल हो गया।
हम ये कहना चाहते हैं कि हमारे बुजुर्गों ने और हमारे नौजवानों ने खूब मेहनत की, पंचायती के लिए, हर चीज़ के लिए मेहनत की, लेकिन जैसे भी मुरारी लाल जी के पास हम गए, उसके बाद हमारे नौजवान भी गए, लेकिन गए उनके बावजूद भी उन लोगों ने हमारे नौजवानों के जाने के बाद ऐसा कहा कि आप बाहर वेट करो, छपरे में बैठो। ऐसा क्यों? जाने के बाद इज्जत से बात करनी चाहिए, लेकिन उन्होंने एक बार भी ऐसा नहीं कहा कि आप बैठो कुछ करो, तो हम उससे नाराज़ हैं।
ये पूरे गांव की मांग थी साहब, और ये मांग आज की नहीं है, ये दस साल पुरानी मांग चली आ रही है। अब वो परिसीमन हुआ, उसमें वो हमारे दुर्भाग्यवश वो हमारे यहाँ से निकल गई। अब हमारा जो पहली तो प्राथमिकता यही रहेगी।
हमारे साथ मौजूद है दौसा प्रत्याशी, एएसपी प्रत्याशी भाई राधेश्याम नांगल, और चुनाव चरम सीमा पे है अभी। आप अभी हम मौजूद हैं दौसा विधानसभा के एक ग्रामीण इलाके में और हमारे साथ मौजूद है राधेश्याम नांगल जी। उनसे बात करना चाहेंगे कि आने वाली जो चुनाव है उसको किस तरीके से देखते हो और क्या रहेगी आपकी रणनीति।
आने वाला चुनाव तो क्लियर हो चुका, साफ हो चुका। 20 तारीख को आपको रिजल्ट भी पता चल जाएगा। पब्लिक जो जन समर्थन मिल रहा है, जन सैलाब उमड़ रहा है, उससे आप वाकिफ हो, देख रहे हो, आप मेरे साथ चल रहे हो।
आप जैसे अभी भी एक अभी एक वाक्य आया कि बहुत सारे लोग प्रेशर में करके आपके कार्यकर्ताओं को भी कुछ छेड़ा जा रहा है या प्रेशर दिया जा रहा है, ये क्या राजनीति ये ठीक चल रहा है या आगे आप राजनीति को किस तरीके से देखते हैं?
ये congress के मंत्री की बौखलाहट है, तो चंद कोबरा गैंग इस टाइप के नाटक कर रही है, ऐसा कुछ भी नहीं है, उनसे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। वो खुद नेगेटिव होंगे उस चीज़ से, गलत करेंगे तो गलत नतीजा आएगा।
अच्छा, आपकी पार्टी का एक स्टैंड है और bjp और congress का भी कि एक बहुत बड़ी गारंटी कार्ड दे रहे हैं दोनों पार्टियां, आपकी पार्टी जनता के लिए क्या देना चाहेगी?
मेरी पार्टी तो जनता को जो सिक्योरिटी दे रही है ना, सुरक्षा दे रही है, वो कोई पार्टी नहीं दे सकती। मेरी पार्टी का चीफ का मुख्य एजेंडा यही है कि शोषित दलित दलित और गरीबों का साथ देना, बहन बेटियों के ऊपर जो अत्याचार हो रहा है उनमें उनका साथ देना, प्रदेश के देश के अलग अलग जगहों पे जा रहा है, ऐसा कोई नेता बता दो सिंगल जो उसके बराबर है, ऐसा काम कर रहा हूँ, मुकाबला कर रहा हूँ इनसे।
अच्छा, अभी लास्ट जो अभी जैसे चर्चा हुई, आपने भाषण में बोला, कार्यकर्ताओं ने बोला, जिस तरीके से जो शिलान्यास पट्टियों का जो हुआ है, जिस तरीके से मंत्री जी ने ये किया है, कहाँ तक ये कारगर है और कहाँ तक ये सक्सेस हुआ और क्या ये पट्टियाँ शिलान्यास रह होकर के रह गई या उनमें विकास?
नहीं नहीं, ये सब औपचारिकता मात्र है। स्कूलों में पट्टियाँ रखा के वहीं से फोटोग्राफी करवा कर मंत्री साहब आश्वासन देकर सबको फ्री करते हैं, क्योंकि चुनाव टाइम है और वो काम कर दिया उन्हें, हजारों पट्टियाँ लगा दी, उसमें से एक सिंगल काम हुआ हो तो बता दो, ना होगा आगे।
और हमारे साथ मौजूद है एएसपी के प्रदेश प्रमुख, राष्ट्रीय कोर कमेटी के सदस्य हैं और स्टार प्रचारक हैं।
मैं राष्ट्रीय कोर कमेटी हूँ और स्टार प्रचारक।
मैं उनसे भी बात करना चाहूँगा कि सर, आपकी पार्टी जो आने वाली विधानसभा में कितनी, आपकी पार्टी कितना चुनाव जीत रही है और कितनी सीटों पे है?
दरअसल जो सर्वे कह रहा, मैं नहीं कह रहा, अभी अभी आप दो तीन सर्वे लगातार आए हैं, क्योंकि मैं अभी पर, मध्य प्रदेश से भी आऊँ और सेवड़ा विधानसभा लगभग दौसा विधानसभा की तरह बिल्कुल जीत सुनिश्चित है और मेरे ख्याल से आठ और दस एमएलए हमारे मध्य प्रदेश निकल रहे हैं और पंद्रह से लेकर बीस और पच्चीस तक भी, लेकिन पंद्रह से लाइनिंग शुरू है हमारी। तो हमारा जो कास्ट इक्वेशन है, तो चंद्रशेखर आज़ाद जी को युवा जो खास तौर से एससी है और उसके साथ ओबीसी है, क्योंकि हम गुर्जर समाज ओबीसी से आता है और माइनॉरिटीज़, तो सीआरए से एनसी पे आपने देखा होगा चंद्रशेखर जी ने पूरे भारत में किसी दल ने विपक्ष का काम नहीं किया, चंद्रशेखर आज़ाद जी ने विपक्ष की भूमिका निभाई। और यह मात्र अभी दो साल हुए हैं हमारी पार्टी को बने हुए, इसमें कुछ लोगों की बौखलाहट है, इतना ज़रूर है। रा, राधेश्याम जी बहुत स्थानीय परिपक्वता रखते हुए सभी छत्तीस बरादरी ने मिल रही हैं और हमारे बिना सरकार नहीं बनेगी राजस्थान की, ये हमारा आपसे वादा है।
आपने भी बोला कि आपके बिना सरकार नहीं बनेगी, अगर सरकार नहीं बनेगी तो आप किसको समर्थन देना चाहेंगे?
समर्थन हमें देंगे ना कोई, हम मुख्यमंत्री बनेंगे।
हमारे साथ मौजूद है भाजपा प्रत्याशी दौसा से शंकरलाल शर्मा। हाँ, और बात करना चाहेंगे जो कि बहुत कम टाइम बच रहा है आने वाले चुनाव के लिए, हम चाहेंगे कि आपकी क्या रणनीति रहेगी और क्या आपका आगे का वो है।
देखिए, सबसे बड़ी बात तो समय उसको चाहिए जो अपने एरिया को जानता नहीं है। मैं 2013 से लेकर 18 के बीच में चुनाव लड़ा, चुनाव लड़के इन्हीं भाइयों के बीच में रहा। आज वो मेरे को पहचानते हैं और मैं उनको पहचानता हूँ। केवल मात्र आ गया हूँ जो एक फॉर्मेलिटी है कि आया हूँ वोट दे दो, बाकी आप जनता देख रहे होंगे कि वोट देने के लिए मेरे को तैयार बैठी है। इसलिए समय मेरे लिए कोई मायना नहीं रखता। मैं इसी समय के अंदर, इस कम समय के अंदर बहुत अच्छे मतों से आगे निकलूंगा।
नहीं, एक यह बहुत बड़ा स्थानीय मुद्दा है जयलमपुर में, अभी आप जहां मौजूद हैं यहाँ एक स्कूल का और पंचायत का बहुत बड़ा मैटर है,
ऐसा है, ऐसा मेन पंचायत का है। यहाँ पंचायत एक्चुअली बननी चाहिए थी, लेकिन हमारे स्थानीय नेताओं ने उसको अस्त व्यस्त कर दिया और ये जनता मेरे ऊपर विश्वास करके बैठी हुई है, लेकिन किस्मत से मेरी सरकार चली गई और अब के इनको इनका हक मैं दिलवा के रहूंगा।
बड़ा बड़ा मुद्दा एक पानी का भी है, यहाँ बहुत बड़ा नेशनल मुद्दा भी रहा, ईआरसीपी का भी रहा है बहुत बड़ा, उसके लिए आप।
ऐसा साहब मैं आपको बता दूं, यहाँ पर सबसे बड़ा मुद्दा जो है, दौसा कॉन्स्टिट्यूएंसी ले लीजिए, ये हमारी पानी के लिए बहुत बड़ी परेशान है। ये एक हमारा पुराना मुद्दा है, एक बहुत बड़ी पुरानी कहावत है कि दौसा शहर चिड़ी का बासा, अन्य गणों पर पानी को तासा। मैंने मेरे मुख्यमंत्री जी के आशीर्वाद से दौसा शहर का वो चिड़ी का बासा है जो कहते थे, वो तो मैंने मिटा दिया, वहां की पानी की समस्या खत्म की और अनहोनी करके मैं बीसलपुर से पानी लाया। और अब मैं इस मेरी जनता को मैं गारंटी के साथ यहाँ बैठा हूँ कि ईसरदा का पानी मैं बहुत जल्दी इनके गले को पिलाऊंगा। और जहाँ तक ईआरसीपी की योजना है, ये पैंतीस हजार करोड़ की योजना हमारी माननीय वसुंधरा जी की है। ये कोई congress की योजना नहीं है, न ये congress करना चाहती है, न वो congress बनाना चाहती है। ये पैंतीस हजार के करोड़ की योजना हमारी है और हम ये सरकार बन जाने दीजिए, क्योंकि इसके अंदर एमपी की भी जरूरत है, जहाँ से पानी आएगा, राजस्थान की जरूरत है जहाँ लाएगा, और सेंट्रल की भी जरूरत है जो पैसा देगा। इसलिए तीनों मिलके और ये डबल इंजन की जब सरकार बनेगी तो उसके बाद में ईआरसीपी के तहत तेरह जिलों को चंबल का पानी हम इन गांवों के अंदर मुहैया करवाएंगे।
अच्छा, गारंटी की बात बहुत जगह हो रही है, एक तो मोदी गारंटी और एक congress गारंटी, उसके बारे में आप क्या?
ऐसा है, मोदी गारंटी वो है संसार को झुका लिया, कौन सा अमेरिका है, कौन सा रसिया है, कौन सा यूएसए है, कौन सा मुस्लिम कंट्री है, वो सारी आज मोदी जी ने झुका लिया उन सबको। गारंटी वो है, मोदी गारंटी वो है, यूएन चांद पर पहुंच गया। मोदी गारंटी ये है, किसने सोचा था ये जो सड़क बन रही है जयपुर से, दिल्ली से बॉम्बे हाईवे, हमने तो नहीं सोचा था कि ऐसी भी सड़कें बनती है क्या। मोदी गारंटी वो है, जो कहते हैं वो करते हैं। congress गारंटी वो है जिसके अंदर टोपियां बांटी जाती है, वो केवल मात्र टोपियां बांटी जाती है, उनके आपस का लड़ाई झगड़ा ही आज तक नहीं मिटा, वो उसी के अंदर सास बहू की तरह लड़ रहे हैं, वो क्या गारंटी देंगे? उनकी कोई गारंटी वाली बात ही नहीं।
अच्छा, दौसा में आप पूर्व में विधायक भी रहे हैं और अब आने वाला टाइम भी जो जिस तरीके से चल रहा है, आप सबसे पहले दौसा के लिए आपके पास जो मुद्दा, जो आपका जो सबसे बड़ी अहमियत है वो क्या रहेगी?
शांति, भाईचारा, प्रेम व्यवहार, छत्तीस जातियां एक साथ एक मुट्ठी के साथ हम रहे, हमारे जात पात की प्रथा खत्म हो, पहला। सेकंड, दौसा का पानी का मुद्दा अहम है, जिनको मैं पानी पिला के रहूंगा। और ये दोनों जब मुद्दे चल जाएंगे, दौसा की गुंडागर्दी खत्म होगी, पानी आ जाएगा, तो उद्योग भी लग जाएंगे, इंडस्ट्रीज भी लग जाएगी, तो मेरे बच्चों को, मेरे यहाँ की जनता को काम भी मिलेगा और रोजगार में भी उनको फायदा होगा।
हाँ, तो ये थे हमारे साथ स्थानीय भाजपा प्रत्याशी शंकर शर्मा। देखते रहिए नवतेज, भरोसा सच का।
देश और दुनिया की हर बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें Navtej TV और पल पल के अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
क्योंकि आपकी खबरों का भरोसेमंद साथी है Navtej TV.